इस ब्राउजर के यूज़ पर रोज मिलेगा फ्री डाटा, यह कमपनी दे रही है ओफर। वैसे तो लगभग हर टेलेकॉम कमपनिया अपने कस्टमर्स को फ्री डाटा दे रही है। Reliance Jio, Airtel और Vodafone समेत कई बड़ी कमपनियों ने अपने कस्टमर्स के लिए फ्री डाटा की खास ओफर लेकर आये और इनमें सस्ता या फ्री डाटा देने की होरसी लग गई है। बहहराल, अब Mobile Advertising Company जाना भी इस डाटा जन्ग में शामिल हो गई है। दरसल, कमपनी ने गुरुवार को एक ऐसा ब्राउजर लांच किया है जिसके जर ये फ्री डाटा लोगों को मिल सकेगा। देश में Mobile Data की लागत अभी अधिक। एक आकड़े के मुताबिक भारत दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा स्मार्टफोन का बजार है और करीबे करब लोग यहां Mobile इस्तिमाल करते हैं। उभरते बाजारों में लोग बड़ी तेजी से Android डिवाइस अपना रहे हैं, लेकिन Mobile Data की लागत अभी भी अधिक है। ऐसे में, जाना, की इस पहल से लोगों को राहत मिल सकती है। एमसिंट ब्राउजर लॉंच किया। दरसल, जाना ने भारत में एमसिंट ब्राउजर लॉंच किया है। इस ब्राउजर को इंस्टॉल करने के बाद ही आपको Free Data मिलेगा। यानि इस सुविधा का लाब उठाने के लिए आपको सिर्फ ब्राउजर इंस्टॉल करना होगा। यह सुविधा Android यूजर्स को मिलेगा। अगली स्लाइड में जानिये कितना मिलेगा डाटा। 10 MB Free Data प्रति दिन। इंस्ट ब्राउजर डाउनलोड करने वाले कस्टमर्स को शूरू आती चरण में 10 MB Free Data प्रति दिन यानि 70 MB डाटा प्रति सप्ताह दिये जाएंगे। इस प्लेटफॉर्म पर जितने ज्यादा विग्यापंदाताओं को जोड़ा जाएगा डाटा की सीमा भी उतनी ही बढ़ेगी। खास बात है कि यह ब्राउजर बिना किसी प्रतिबंद के इंटरनेट पर मौझूब कंटेटू प्लब्द कराएगी। कंपनी का लक्षिय उभरते बाजारों वाले देशों में एक अरब लोगों तक इंटरनेट पहुचाना है। 600 करोड इंवेस्ट करेगी कंपनी। भारत के बजार में बढ़ती हुई संभावनाओं को देखते हुए कंपनी की 90 मिलियन डॉलर यानी करीब 600 करोड इंवेस्ट करने की एजना है। जाना के सहसं स्थापक और मुख्य कार्यकारी अधिकारी नाथन इगल ने कहा, भारत हमारे लिए सबसे बड़ा बजार है। इसलिए हमने यहां अधिक से अधिक इनवेस्ट करने की सोची है। 100 करोड इंवेस्ट का लक्षिय। भारत पहला ऐसा देश है जहां हमने ब्राउजर लांच किया है। हमें उम्मीद है कि 2017 के आखिरी तक 10 मिलियन यानी 100 करोड यूजर हो जाएंगे। यूजर्स को बढ़ाने के लिए हम सर्जिंजन गूगल समेत इंस्टाग्राम और फेस्बिक की भी मदद लेंगे।